एंड एडजस्टमेंट नंबर फोर आज हम करने जा रहे हैं और एडजस्टमेंट नंबर फोर है हमारी एडवांस इनकम पर। ठीक है, एडवांस इनकम को हम अनअर्न्ड इनकम भी बोलते हैं। एडवांस इनकम को अनअर्न्ड इनकम क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये अभी तक हमने अर्न नहीं करी। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास कमीशन रिसीव हुई एट्टी थाउजेंड, अस्सी हजार रुपए कमीशन रिसीव हुई, तो आप इसकी एंट्री क्या करते हो? आप इसकी जर्नल एंट्री करते हो cash account debit to commission, ठीक है, कमीशन रिसीव्ड क्रेडिट कर देते हो, यही होती है ना एंट्री। लेकिन at the end of the year जब आपने देखा, अपनी कैलकुलेशंस को दोबारा देखा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाई, तो आपको पता चला कि अस्सी हजार रुपए में मुझे कुछ एडवांस कमीशन मिल गई है जो मैंने अभी तक कमाई ही नहीं है। ठीक है, ये आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन मिली, दैट वाज ट्वेंटी थाउजेंड। तो क्या आपकी कमाई के अंदर अस्सी हजार लिखना ठीक है या आपकी अर्निंग्स के अंदर बीस हजार लेस करके सिक्सटी थाउजेंड आना चाहिए? What should be your current year income? आपकी करंट ईयर इनकम तो क्या होनी चाहिए? साठ हजार। और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में तो करंट ईयर की इनकम जाती है, है ना भाई? तो अब क्या करें कि ये ट्वेंटी थाउजेंड इस कमीशन में से, ये इनकम में से लेस हो जाए। तो इसके लिए जर्नल एंट्री जो हम करते हैं दैट इज, जब भी आप एडवांस कमीशन को रिकॉर्ड करेंगे या एडवांस इनकम को रिकॉर्ड करेंगे तो उस इनकम अकाउंट को आप डेबिट कर दो, ठीक है, और उसे आप कहाँ दिखा दो? एडवांस इनकम में, चाहे वो कमीशन हो, रेंट हो, कुछ भी हो, एक्स वाई जेड, ठीक है। अब ये एडवांस इनकम क्या है? ये एडवांस इनकम आपके लिए लायबिलिटी बन जाती है because any amount that you have received but you have not earn that, that is a liability for you, ठीक है। तो ये आपके लिए लायबिलिटी और इनकम को आप रिड्यूस कर देंगे। आपकी लायबिलिटी बढ़ रही है, लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट, और इनकम आप रिड्यूस करेंगे क्योंकि वो पैसा जो आपको मिला है वो आपकी इनकम था ही नहीं। क्लियर है? तो एडवांस इनकम का मतलब क्या है? Amount received in advance but not yet earned, अभी तक हमने कमाया नहीं है। अब इसका ट्रीटमेंट जब आप Financial Statements बनाएंगे तब क्या होगा? इसको रिकॉर्ड अगर आप लोग कर चुके हैं तो, तो बहुत अच्छी बात है। जब आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे या ट्रेडिंग अकाउंट बनाएंगे तो इसका ट्रीटमेंट क्या होगा वो मैं आपको समझा रहा हूं। जब आप कमीशन को सपोज रिकॉर्ड करेंगे, पहली चीज कमीशन अगर कमाई है तो वो क्रेडिट साइड पे आएगी। एट्टी थाउजेंड की आपने कमीशन ट्रायल बैलेंस में आपको गिवन थी, आप यहां से एडवांस कमीशन का जो अमाउंट है वो लेस करके दिखाएंगे।
जर्नल एंट्रीज क्वेश्चन जनरली नहीं पूछता है, वो कहता है जी Financial Statements बना दो, बहुत है। और बैलेंस शीट के अंदर इसी एडवांस कमीशन को आप लायबिलिटी साइड पे शो करेंगे 20,000। इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ लो। हाँ जी, नाउ एडजस्टमेंट नंबर 5। अब एडजस्टमेंट नंबर 5 एक बहुत छोटी सी एडजस्टमेंट है, that is Depreciation. अब समटाइम्स क्या होता है, आप ट्रायल बैलेंस बना चुके हो लेकिन अभी तक आपने Depreciation चार्ज ही नहीं करा। आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर बताया जा रहा है कि भाई साहब चार्ज करो Depreciation, ठीक है। अब Depreciation हमने चार्ज करना है तो उसकी जर्नल एंट्री क्या होती है, ये तो हमें पता ही है। Depreciation एक एक्सपेंस है तो Depreciation अकाउंट डेबिट हो जाता है और इसका दूसरा इंपैक्ट कहाँ पड़ता है, फिक्स्ड एसेट की वैल्यू कम हो जाती है। उसके बाद Depreciation जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है, profit and loss account debit to Depreciation account. तो फॉर एग्जाम्पल, अब कहने को तो ये एडजस्टमेंट बहुत छोटी सी है लेकिन इसके अंदर भी बच्चे गलतियाँ कर देते हैं। कैसे देखिए, ये रहा ट्रायल बैलेंस, ठीक है। ट्रायल बैलेंस के अंदर हमने दिया हुआ है मशीन, ठीक है, डेबिट साइड पर होती है, that is 10 लाख, 10 लाख की मशीन है। ट्रायल बैलेंस जो है that is 31 मार्च 2020। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर लिखा हुआ है चार्ज 10% Depreciation, आपने 10% Depreciation चार्ज करना है। तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनानी है, जर्नल एंट्रीज पास नहीं करनी। अब इसकी एडजस्टमेंट कैसे होगी देखिए, profit and loss account and balance sheet. Assets के अंदर सबसे पहले मशीन की वैल्यू क्या आ जाएगी 10 लाख, और इसमें से Depreciation लेस हो जाएगा 10%, that is 1 lakh. Value कितनी रह गई, 9 लाख वैल्यू रह गई। और ये जो Depreciation है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आ जाएगा, टू Depreciation अकाउंट 1 लाख। इसमें कोई डाउट है तो you may ask. Adjustment number 6, अब इसमें हमने क्या करना है, that is about Bad Debts. बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट शुरू हो गई है यहीं से। Bad Debts का मतलब क्या होता है, पैसा डूब चुका है।
ठीक है। अब जब पैसा डूब जाता है तो उसकी जर्नल एंट्री क्या होती है? Bad debts डेबिट हो जाते हैं, नुकसान है, नुकसान तो डेबिट ही होता है। और इनका दूसरा इंपैक्ट क्या आता है? मेरे जो डेटर्स थे जिनसे मैंने पैसा लेना था वो कम हो जाएँगे। तो एक तरफ Bad Debts, मेरा एक्सपेंस बढ़ गया, और दूसरी तरफ मेरी एसेट रिड्यूस हो गई। ठीक है जी। अब उसके बाद क्या होता है? Bad Debts को हम ट्रांसफर कर देते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, टू Bad Debts। अब देखिए ये एडजस्टमेंट करने, अगर हम रिकॉर्ड कर चुके हैं ये एंट्री तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन अगर रिकॉर्ड नहीं करी तो ये इंपैक्ट आपने समझना है। मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा हूँ। ट्रायल बैलेंस के अंदर हमें डेटर्स गिवन थे, दो लाख के डेटर्स हैं, और यहाँ पे Bad Debts भी गिवन है ऑलरेडी, छह हजार के Bad Debts हैं। इसका मतलब क्या है, ये रिकॉर्ड हो चुके हैं ऑलरेडी। और एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर, एडिशनल इंफॉर्मेशन में क्या जानकारी दी जाती है जो अभी तक रिकॉर्ड नहीं करी गई। तो यहाँ आ जाएगा further Bad Debts। Further Bad Debts हो गए दस हजार, मतलब हमारा और पैसा डूब गया दस हजार। अब उसको हमने रिकॉर्ड कैसे करना है, देखिए इसका इंपैक्ट कहाँ आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट में। सबसे पहले तो इंपैक्ट आएगा बैलेंस शीट पर। देखिए कैसे, मेरे जो डेटर्स थे वो थे दो लाख, छह हजार डूबने के बाद जो पुराने छह हजार डूब चुके हैं वो तो हम एडजस्ट कर चुके हैं। इसके बाद जो है Bad Debts हो गए दस हजार रुपए, तो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड के मेरे डेटर्स रह गए। मतलब ये छह हजार तो पहले ही लेस हो चुके हैं क्योंकि ये तो रिकॉर्ड में है, दस हजार और डूबे तो एक लाख नब्बे हजार रह गए। अब जो मेरे टोटल Bad Debts हैं वो कितने हो गए, छह हजार पुराने थे, और इसको मैं ऐड कर दूँगा as further Bad Debts, further Bad Debts that is ten thousand. तो टोटल Bad Debts आ गए मेरे यहाँ सोलह हजार। इसमें कोई डाउट है तो you may ask. Now adjustment number seven, adjustment number seven पे आपने स्टार लगा लेने हैं दो दो, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है तो और थोड़ी सी लंबी चलेगी। That is about provision for doubtful debts. ये बात करता है हमारा एक अकाउंटिंग प्रिंसिपल है, प्रूडेंस, ठीक है, प्रूडेंस एंड कंजर्वेटिज्म। ये जो प्रिंसिपल है हमारा, ये कहता है कि अगर आपको फ्यूचर में कोई भी नुकसान दिख रहा है, किसी भी तरीके का आपको लॉस दिख रहा है, या आपको लग रहा है फ्यूचर में कोई लाइबिलिटी आपके आगे आने वाली है, आपको किसी को पैसा देना पड़ सकता है, तो इसकी जो प्रिपरेशन है, इसके लिए जो आपने प्रिपेयर करना है वो आज ही करना है, टुडे। आज हमने देखा, ठीक है, आज ये हमने देखा कि भाई फ्यूचर के अंदर कोई लॉस होने वाला है या फ्यूचर में कोई हमने लाइबिलिटी किसी का पैसा देना पड़ सकता है, तो वो कह रहा है कि आज ही आप उसके लिए प्रिपेयर होंगे, और इसी को हम बोलते हैं प्रोविजन बनाना। कह सकते हैं कि आपके बर्थ, आपके फ्रेंड का बर्थडे जो है नेक्स्ट मंथ है और आपको पता है कि आपने दूर कहीं जाना है, आउट ऑफ टाउन जाना है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सेविंग्स करनी आज ही स्टार्ट कर देते हैं, है ना। तो ऐसे ही बिजनेस के अंदर अगर हमें कोई लॉस लग रहा है या कोई लायबिलिटी क्या होने की उम्मीद है जो फ्यूचर में अराइज हो सकती है, तो कहते हैं कि फ्यूचर में जो चीज हो सकती है अगर उसका पता आपको आज चल रहा है, अगर आपने उसको आज ही, एक शब्द होता है एंटिसिपेट कर ली, कर लेना, ठीक है, एंटिसिपेट मतलब फ्यूचर में कोई चीज होने वाली है उसका अनुमान आपको पहले ही लग चुका है, तो आपने क्या करना है, मेक प्रोविजन, आपने उसके लिए अभी से तैयार हो जाना है और उसी तैयारी को हम बोलते हैं प्रोविजन बनाना। Make provision for all anticipated losses और लायबिलिटीज। कहता है अगर आपको किसी भी लायबिलिटी या किसी भी लॉस का एंटिसिपेशन हो गया है, मतलब आपको पहले से ही उसका आभास हो चुका है कि ये अराइज हो सकता है, तो आप उसके लिए प्रोविजन बनाएंगे। कब बनाएंगे? When such loss और लायबिलिटी is anticipated, जब आपको उस नुकसान का अनुमान लग जाए कि हो सकता है, ठीक है। तो आपने क्या बनाना है? प्रोविजन। प्रोविजन बनाने का मतलब आपने तैयारी पूरी रखनी है। इसका मतलब ये नहीं कि लॉस हो चुका है, याद रहे, I repeat, आपकी तैयारी पूरी होनी चाहिए। जरूरी नहीं है नुकसान हुआ है, होगा ही होगा या कोई लायबिलिटी आएगी ही आएगी, लेकिन चांसेस हैं, वी आर प्रीटी श्योर कि भाई हो सकता है। अब इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल है जो हमारी एडजस्टमेंट है, that is provision for doubtful debts.
ये किसको इंडिकेट कर रहा है, ये किस नुकसान को इंडिकेट कर रहा है? ये उस नुकसान को इंडिकेट कर रहा है जो कौन देते हैं, डेटर्स। फॉर एग्जाम्पल, मेरे 10 लाख रुपए के डेटर्स थे जिनसे मैंने पैसा लेना था, और आजकल के ट्रेंड में तो देखो जब 10 लाख किसी से लेना है तो कुछ ना कुछ कटकुटा के ही मिलता है, पूरा तो मिलता नहीं, कोई ना कोई खराब निकलता ही है डेटर, पैसा डूबने के चांसेस रहते ही हैं। तो कहता है बैलेंस शीट में आपने ये जो 10 लाख के डेटर्स लिखे हैं, आप इसको 10 लाख का ना दिखाकर जितना आपको डाउट हो रहा है, लेट से मुझे डाउट हो रहा है कि 5% डेटर्स शायद मुझे आगे ना मिले, शायद ना मिल पाए, तो वो कह रहा है कि आप 50,000 लेस करके दिखाओ। आप दिखाओ ही कितना, 9.5 लाख। अब कई बच्चों के क्वेश्चन आते हैं, सर मतलब 50,000 डूब गए? नहीं, डूबे नहीं हैं, सिर्फ डूबने का खतरा है, शायद डूब जाएं। ठीक है, हमें कुछ ना कुछ ऐसे हिंट्स मिल रहे हैं मार्केट से कि वो पैसा शायद हमारा डूब सकता है, तो इसलिए प्रोविजन बनेगा सिर्फ। अब आप कहोगे क्या ये नुकसान हो चुका? नहीं, नुकसान थोड़ी ना हुआ है, नुकसान की तरह ही हमने एक प्रिपरेशन कर ली है कि मानो कि नुकसान हो गया। अब अगर मानते हैं, सिर्फ मान रहे हैं नुकसान हुआ नहीं, याद रहे बात, तो इन that case क्या होगा, ये जैसे नुकसान प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाता है, ये भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चला जाएगा। प्रोविजन फॉर डाउटफुल debts कितना, 50,000। ठीक है जी। और बैलेंस शीट के अंदर, बैलेंस शीट के अंदर एसेट साइड पर आपके जो डेटर्स हैं वो 10 लाख के ही हैं, लेकिन आप उनको दिखाएंगे प्रोविजन लेस करके 50,000, 9.5 लाख। इसका मतलब है डेटर्स तो आपने लेना 10 लाख ही है, because of your anticipation आपको लग रहा है कि शायद 9.5 लाख ही दिखाना ठीक है, क्योंकि हम एसेट्स को भी उसी वैल्यू पे दिखाएं तो बेहतर है जिस वैल्यू, जो वैल्यू एसेट रिकवर भी कर पाए, है ना। तो हमने एसेट को अपना थोड़ा सा कम वैल्यू पे दिखाया, हमें लग रहा है कि शायद एसेट 10 लाख की नहीं, वो 9.5 की ही मिलेगी। ठीक है जी, इसमें कोई डाउट है तो पहले आप वो मुझसे क्लियर कर लो इस कंसेप्ट में, फिर आगे बढ़ते हैं। इसको नोट करना है। सबसे पहले मैं आपको एग्जैक्ट अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताऊंगा, लेकिन वो एग्जैक्ट अकाउंटिंग ट्रीटमेंट दिमाग में घुसना बड़ा मुश्किल है। देखिए, first entry is for creating provision for doubtful debts.
हाँ जी, provision for doubtful debts create करने की जो जर्नल एंट्री होती है that is, इससे कोई डेटर्स तो कम होते नहीं, ये सीधा एक खर्चे की तरह प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट कर दी जाती है। अब आप कहोगे खर्चे डेबिट होते हैं, this is not an expense, this is an anticipated expense. सोचा जा रहा है कि ये खर्चा हो सकता है, तो हमने क्या करा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल debts को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में सीधा डेबिट करा। कोई खर्चा तो पहले क्या होता है, पहले उसे हम पे करते हैं या खर्चे को हम रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन इस खर्चे को सीधा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डाल देते हैं। ठीक है, लिख रहा हूं मैं, सीधा पी एंड एल में डालो। ठीक है, जनरली क्या होता है, फर्स्ट एंट्री होती है एक्सपेंस होने की, सेकंड एंट्री होती है वो उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डालने की, लेकिन इसको हम सीधा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डालते हैं। ठीक है, अब देखिए फॉर एग्जाम्पल हमने प्रोविजन बनाया बीस हजार का कि भाई हमें डर लग रहा है हमारा पैसा डूब सकता है। अब इसके बाद पैसा डूबा, अब पैसा डूबने की एंट्री तो अभी अभी करी है हमने, उसकी जनरल एंट्री क्या होती है, Bad Debts अकाउंट डेबिट। ठीक है, इसकी दो एंट्रीज होती हैं, ए एंट्री और B entry, to debtors account. ये पैसा डूबा दस हजार या पंद्रह हजार डूबा, तो मतलब हमारी सोच जो थी कि बीस हजार डूबेगा उसमें से पंद्रह हजार डूबा, उस बीस हजार के नुकसान को तो हम पहले ही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डाल चुके थे, तो क्या ये पंद्रह हजार दोबारा डलेगा? नो। अब ये जो Bad Debts हैं जो पहले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर होते रहे, वो अब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में नहीं जाएंगे, क्योंकि वो पहले ही हमने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज को तो पहले ही मान चुके थे कि भाई ये डूब सकता है। इन this case वो Bad Debt जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाने की बजाय प्रोविजन फॉर डाउटफुल debts के साथ क्लियर हो जाएंगे कि भाई हमने बीस हजार का प्रोविजन बनाया था जिसमें से पंद्रह हजार डूब गए, provision for doubtful debts to Bad Debts. अभी भी हम पांच हजार का नुकसान और झेल सकते हैं। क्लियर है? अब ये थी हमारी एक्चुअल एंट्रीज। अब क्वेश्चन अराइज होता है स्टूडेंट्स के दिमाग में, sir Bad Debt, Bad Debt अगर बीस हजार के होते तो हम तैयार थे उसके लिए भी, प्रोविजन फॉर डाउटफुल debts की भी एंट्री कितने से हो जाती, ये बी एंट्री भी बीस हजार से हो जाती, इस एंट्री सेम रहती। ठीक है सर, अगर Bad Debts पच्चीस हजार के होते तो अब दिक्कत है भाई, अब क्या होता, बीस हजार की एंट्री तो होती ही होती, क्योंकि बीस हजार के नुकसान के लिए तो प्रोविजन बना हुआ था, लेकिन जो एक्स्ट्रा नुकसान है वो कहाँ चला जाता, profit and loss account debit to bad debts. कितना एक्स्ट्रा नुकसान हुआ, पाँच हजार रुपए का एक्स्ट्रा नुकसान हो गया। ठीक है, तो ये वाला केस हमारा इंडिकेट करता है कि पच्चीस हजार के Bad Debts हुए, यहाँ लिख देता हूँ मैं। और ये वाला केस जो इंडिकेट करता है, ये इंडिकेट करता है कि हमारे Bad Debt जो हुए हैं that is twenty thousand. तो दोनों में आपको पता चला कम हुए तो क्या होगा, ज्यादा हुए तो क्या होगा, और जितना प्रोविजन था उतने हुए तो क्या होगा। इसमें कोई डाउट है तो you may ask. अब मैं आपको एक शॉर्टकट टेक्निक बताने वाला हूं, क्योंकि आप इस तरीके से ना करें तो ही बेटर है। जर्नल एंट्री जनरली नहीं पूछी जाती, बट आपको आनी चाहिए, इसलिए मैंने आपको बता दी। देखिए शॉर्टकट क्या कहता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। सबसे पहले आप जितने भी Bad Debts हैं जो ट्रायल बैलेंस के अंदर दिए हुए हैं वो ये रहे, और जो फर्दर Bad Debts होते हैं, कोई और भी नुकसान होता है फर्दर Bad Debts, आप उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डायरेक्ट डालो। अब आप कहोगे sir profit and loss account में क्यों डालें, क्योंकि प्रोविजन बना हुआ है। मेरे, मेरे, आ, मेरे पे विश्वास रख के डालो, ठीक है, क्योंकि अभी हमने शॉर्टकट सीख रहे हैं तो शॉर्टकट में कुछ चीजें वायलेट होती हैं, ठीक है। आपका आंसर ठीक आएगा बट एक्चुअल अकाउंटिंग नहीं है वो, लेकिन आपके आंसर को परफेक्ट बनाने के लिए लॉजिकल है वो भी लॉजिकल है, एक्चुअल अकाउंटिंग के हिसाब से चलेंगे वो भी लॉजिकल है, बट यहाँ पर थोड़ा सा इजी बनाने के लिए मैंने इसको ऐसे बनाया है। जितने भी Bad Debts हैं आप उसको डेबिट कर दो, ठीक है। फिर आपने जो इस बार प्रोविजन बनाना चाहा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, जो इस साल आप प्रोविजन बनाना चाह रहे हो वो भी डेबिट कर दो, ठीक है। This is called new provision. और जो पुराना प्रोविजन है, पुराना प्रोविजन कहाँ दिखेगा आपको, पुराना प्रोविजन आपको दिखेगा ट्रायल बैलेंस के अंदर, ऑलरेडी वो बना हुआ होगा, उसको उठा के आप कैंसिल कर दो, जिसको हम बोलते हैं क्रेडिट कर दो। अगर आप इस तरीके से करोगे तो आपका आंसर निन्यानवे भी नहीं, हंड्रेड परसेंट ठीक होगा, ठीक है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये शॉर्टकट है। देखिए ट्रायल बैलेंस गिवन है, यहाँ डेटर्स गिवन है दो लाख के, Bad Debts गिवन है ट्वेंटी थाउजेंड, ये ऑलरेडी Bad Debts हो गए, और एक प्रोविजन भी गिवन है जो पहले से ही बना हुआ है, मतलब पहले से ही हम किसी नुकसान के लिए तैयार थे। बैड डेट प्रोविजन बनाया हुआ ना तीस हजार का, तीस में से देखो बीस तो ऑलरेडी नुकसान हो ही चुका है। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर एडिशनल इन्फो में क्वेश्चन बोलता है फर्दर Bad Debts हो गए, further Bad Debts that is five thousand, पांच हजार रुपए और डूब गए, ठीक है। और वो कहता है create ten percent provision for doubtful debts, दस परसेंट आपने प्रोविजन बनाना है। इसका सॉल्यूशन जो है मेरी नेक्स्ट वीडियो के अंदर फटाफट देखिए, ठीक है। इसका सॉल्यूशन मैं करवा रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, नेक्स्ट क्लास के अंदर।